कोरोना वाइरस के चलते देश की अवाम को एक जुट करने की कोशिश प्रधान मंत्री निरेंदर मोदी लगातार कर रहे हैं और जनता भी एक जुटता का परिच्च दे रही है 21 दिन के लोकडाउन के चलते सबसे पहले पी-एम मोदी ने पबलिक कर्फ्यू के लिए देश की अवाम से अपील की थी जिसमें कहा गया था कि देशवासी 22 मार्च को सुभे 5 बजे से रातरी 9 बजे तक अपने घरों से बाहर ना निकलें उस समयवी देशवासीों ने परधान मंत्री की अपील का अनुसरन किया और अब दूसरी अपील मोदी जी की तरफ से ये थी कि सोशल डिस्टेंसिंग बना कर रातरी 9 बजे से सबी अपने घरों में दिपक जगाएं और घरों की सबी लाइट्स को बंद कर दें इस पर भी सोशल मीडिया पर देखने को मिला कि देश की जनता ने बिल्कुल वही किया जैसा प्रधान मंत्री नेंडर मोदी जी ने कहा था किंतु कोरोना को के सिधान्त सोशल डिस्टेंसिंग को इस अपील में बहुत कम देखा गया जहां सभी ने दिपक तो जगाए लेकिन डेश के कुछ वी आईपी भी सोशल डिस्टेंसिंग के सिधान्त को फॉलो करने में नाकाम रहे चलिए सबसे पहले आपको दिखाते हैं प्रधान मंत्री नेंडर मोदी सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर क्या कह रहे हैं और फिर दिखाएंगे कुछ तस्वीरें जिन में कौन सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रख रहा है और कौन नहीं सोशल डिस्टेंसिंग को किसी भी हालत में तोड़ना नहीं है कोरोना की चैन तोड़ने का यही रामबान इलाज है इसलिए पाँच एप्रिल रभिवार को रात नव बजे कुछ पल अकेले बैटकर मा भारती का स्मर्ण कीजिए 130 करोर देश्वास्यों के चहरों की कल्पना कीजिए 130 करोर देश्वास्यों की सामुईक्ता इस माहसक्ति का एसास कीजिए यह हमें संकट की इस घड़ी से लड़ने की ताकत देगा और जीतने का आत्म विश्वास भी लड़ी झाल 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 ताज़ा प्डेट्स के लिए इर्श परकाश टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें